Hello guys, welcome to Real Car Facts and कैसे आप सब लोग? I hope सब लोग मस्त होंगे अपनी अपनी लाइफ में। सो गाइस, आज की वीडियो एक छोटा सा वीडियो है, एक अपडेट देना चाहता हूं मैं आपको रिगार्डिंग टाटा नेक्सॉन। एंड ये अपडेट क्यों ज़रूरी है बताता हूं मैं आपको वीडियो में। एंड uh, उससे पहले यार जो लोग जो भी लोग लाइक uh, एक सब कॉम्पैक्ट एसयूवी ढूंढ रहे हैं इस टाइम पे, एंड अगर वो लोग वेट कर सकते हैं तो प्लीज वेट करिए, because आपने देखा ही होगा कि टाटा नेक्सॉन के कुछ स्पाई शॉट्स आए हैं, कुछ ये कार टेस्टिंग में चल रही है, इनके कुछ क्लिप्स आई हैं। तो अगर आप उनकी इमेजेस देखोगे तो यार ये कार के लिए वेट करना अभी वर्थ इट है। तो मेरी मानो तो इस कार के लिए वेट करो। ये कार जैसे ही लॉन्च होगी, इस कार ने काफी ज्यादा चेंजेस कर देने हैं इस सब कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में। कार की अगर मैं फ्रंट प्रोफाइल की बात करूं, आप फ्रंट प्रोफाइल में अगर आपको देखोगे तो ये कार आपको थोड़ा थोड़ा सा रिजेंबल कराएगी टाटा कर्व जो इन्होंने टाटा ऑटो एक्सपो में दिखाई थी, शोकेस की थी, तो उससे थोड़ा थोड़ा रिजेंबल करती हुई ये कार नजर आ रही है। कार के फ्रंट लुक काफी अच्छे लग रहे हैं एंड कार पहले से ज्यादा मस्कुलर लग रही है फ्रंट लुक में। एंड ये जो चेंजेस हुए हैं इसके फेसलिफ्ट वर्जन में, वो सिर्फ ऐसा नहीं है कंपनी ने दो तीन चेंजेस करके कार लॉन्च कर रही है, काफी ज्यादा चेंजेस किए हैं इस बार टाटा नेक्सॉन में। और टाटा नेक्सॉन को आई थिंक पूरा ही मेकओवर कर दिया है, पूरी ही कार बिल्कुल न्यू, बिल्कुल फ्रेश लग रही है। जैसा अभी तक दिखा है छोटे छोटे क्लिप्स जो इसके आए हैं, जैसे इसके स्पाई शॉट्स आए हैं, उसमें इतना सा लग रहा है कि लाइक कार को कंप्लीटली चेंज कर दिया गया है, इंटीरियर से लेके एक्सटीरियर सब कुछ चेंज होने वाला है। तो मेरे हिसाब से तो वर्थ इट है, अगर इसका वेट अगर आप कर सकते हो तो करो जरूर। Even I am looking for this car. अगर ये कार आती है तो I am planning कि मैं अपने पंच को अपग्रेड करूं, तो आप भी इसको वेट करिए इस कार का, ये बहुत ही ज्यादा uh, ही जबरदस्त कार होने वाली है। कार के फ्रंट लुक की जैसे हमने आपको पहले भी बताया, कार का फ्रंट लुक बहुत ही अच्छा लग रहा है। कनेक्टिंग डीआरएल्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे, जैसा कि आपने टाटा कर्व में भी देखे होंगे, ऑटो एक्सपो में जैसा दिखाया था। कनेक्टिंग डीआरएल्स हैं जो काफी अच्छा लुक दे रहे हैं कार को। उसके साथ साथ ग्रिल में भी कुछ चेंजेस आए हैं। एंड uh, बात की जाए कार के अलॉय व्हील्स की, तो अलॉय व्हील्स भी इस बार कंपनी ने पूरी तरह से चेंज कर दिए हैं। बिल्कुल न्यू डिजाइन आपके अलॉय व्हील्स आपको इस कार में देखने को मिलेंगे। और सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज जो नेक्सॉन होती थी इसकी बैक प्रोफाइल, इसकी रियर प्रोफाइल के लिए, तो रियर प्रोफाइल में भी कंपनी ने इसको पूरी तरह से चेंज कर दिया है। आई होप इस बार इस कार में आपको कनेक्टिंग लाइट्स देखने को मिलेंगी पीछे डीआरएल्स में। तो जो कनेक्टिंग लाइट्स आप देख रहे हो आजकल की कार्स में आ रहे हैं, वो चीजें इस नेक्सॉन में आपको देखने को मिल सकती हैं। एंड बहुत ही रिफ्रेशिंग लुक होने वाला है इसका रियल से भी। एंड जो लोगों को कंप्लेंट रहती थी कार के रियर प्रोफाइल से, आई डोंट थिंक सो इस अपडेट के बाद या इस फेस लिफ्ट वर्जन आने के बाद उन लोगों को कभी भी इस कार के रियर प्रोफाइल से कंप्लीट होगी। बात की जाए कार के इंटीरियर की, तो इंटीरियर में जैसा जैसा स्पाई शॉट्स में आया है, आपने देखा होगा इसके ब्लू कलर के इंटीरियर दे रखे हैं कार में, जो काफी अच्छे लग रहे हैं। बट ये जो ब्लू कलर के इंटीरियर है ये मोस्ट प्रोबेबली इसके जो हायर वेरिएंट है, जो टॉप वेरिएंट है उसमें आएंगे, बट फिर भी देखने में काफी अच्छा लग रहा है। टू स्पोक स्टीयरिंग देखने को मिल रहा है आपको इस कार में, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। एंड अगर जब स्टीयरिंग को ध्यान से देखोगे तो उसमें ऐसा लग रहा है कि यार ये टच कंट्रोल स्टीयरिंग दे रखा है एंड बहुत ही ज्यादा प्रीमियम लग रहा है कार का इंटीरियर भी। तो मेरे हिसाब से तो वर्थ इट है यार इस कार का वेट करना। ओवरऑल सोर्सेज की अगर माने तो इसमें 1.2 लीटर का New Engine आने वाला है, जो आपको 200 एनएम की टॉर्क प्रोवाइड करेगा, जो कि इस कार का अगर पावर फिगर भी और बढ़ा देगा और ये कार पहले से ज्यादा पावर प्रोड्यूस करेगी इस बार। तो इंजन स्पेसिफिकेशन में भी आपको अपग्रेड देखने को मिल सकते हैं इस कार में। सनरूफ इस कार में आ ही रहा है। सो आई थिंक इस कार का वेट करना वर्थ इट है यार। अगर आप लोग भी प्लान कर रहे हैं और आप लोग वेट कर सकते हैं तो प्लीज इस कार का वेट करिए, बिकॉज नेक्सॉन इस बार गेम चेंज करने वाला है सब कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट के अंदर। सो गाइज, एक छोटी सी अपडेट थी यही आपके लिए एंड मैं तो इस कार का वेट कर रहा हूं। अगर आपको ये कार अच्छी लगती है तो आप भी इस कार का वेट कर सकते हैं, बिकॉज ये कार एक गेम चेंजर हो सकती है टाटा के लिए। सो गाइज, इस वीडियो में इतना ही। जो लोग हमारी फैमिली के साथ जुड़े हैं उनके लिए थैंक यू सो मच, और जो लोग हमारे को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं please subscribe to our channel, because हम आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं। एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को एंड बन जाइए हमारी फैमिली का पार्ट। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।